हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बहुत बहुत हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे बहुत ही कमाल के और बहुत ही गुणकारी औषधि पौधे के बारे में। ये प्लांट आपको हर जगह दिखाई दे जाएगा। ये यह मौसम में ज़्यादातर यह बरसात में दिखाई देता है, लेकिन इसके बहुत सारे चमत्कारी गुण हैं जो हम इस वीडियो में बताएंगे। इससे पहले अगर चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक करना न भूलें। ये जो प्लांट आपको दिखाई दे रहा है ये आपको बरसात में अपने आप ये वृद्धि करता है, लेकिन यह आपको गर्मी भी मिल जाएगा, लेकिन गर्मी में जहाँ पानी होता है उस जगह आपको दिखाई देगा, क्योंकि गर्मी की वजह से सूख जाता है। लेकिन इसके बहुत सारे चमत्कारी गुण हैं। यह जो पौधा है यह है भूमि आंवला, जिसे अमेरेंथस, इसे आदि कई नामों से जाना जाता है। भूमि आंवला, भूमि आंवला आंवले की ही तरह दिखाई देने वाला है पौधा है। एक आपने आंवला खाया होगा, लेकिन ये भूमि में यह फैलता है। इसमें छोटे छोटे फल लगते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, और ज़मीन पर यह पाया जाता है। इसके बहुत सारे चमत्कारी गुण हैं। इसका जो स्वाद होता है थोड़ा कसैला होता है, लेकिन इसके चमत्कारी और बहुत गुणकारी औषधि प्रयोग हैं जो हम इस वीडियो में बताएंगे। इसकी बात की जाए हर रोगों में, पेट रोग हो गया, लीवर रोग हो गया, मुंह के छाला हो गया, खांसी, पेट रोग, बुखार, मूत्र रोग, दस्त, मासिक धर्म संबंधी जितनी भी समस्याएं हैं उन सब में बहुत चमत्कारी और बहुत ही गुणकारी इसका औषधि प्रयोग है। इस भूमि आंवला का एक छोटा सा प्लांट जरूर है, लेकिन इसके बहुत सारे चमत्कारी गुण हैं जो हम इस वीडियो में बताएंगे। इससे पहले वीडियो को लाइक शेयर करना न भूलें। ये जो प्लांट आपको दिखाई दे रहा है भूमि आंवला, सबसे बात करते हैं पहले, जैसे कि मासिक धर्म संबंधी जितनी समस्याएं हैं महिलाओं में, जो कि एक आम समस्या है, उन सब के लिए आप क्या कीजिए, इस भूमि आंवला को करीब पाँच ग्राम बीजों को चूर्ण को क्या कीजिए, जो चावल जो धोती हैं महिलाएं, उसको उस चावल के साथ पानी के साथ दिन में दो या तीन बार लेने से मासिक धर्म संबंधी जितनी समस्याएं, जैसे ब्लीडिंग हो रहा है, खून आ रहा है, पेन है, दर्द है, जितनी समस्याएं हैं उन सब में उसको अगर दो से तीन दिन इसका सेवन करती हैं उनको बहुत ज़्यादा चमत्कारी और बहुत गुणकारी आपको फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा लीवर रोग संबंधी जितनी समस्याएं उन सब में भी इसको छाया में सुखाकर भूमि आंवला को मोटा मोटा कूट कर रख लें। इससे दस ग्राम की मात्रा में चार सौ मिली पानी में पकाएं। जब एक चौथाई बच जाए तो इसे सुबह खाली पेट सेवन करें। उसके बाद रात में खाना खाने के बाद एक घंटे बाद इसको अगर सेवन करते हैं तो लीवर रोग संबंधी जितनी समस्याएं हैं उन सब में आपको फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा आँखों की जितनी समस्याएं हैं उन सब में भी इस भूमि आंवला को तांबे के बर्तन में भूमि आंवला को सेंधा नमक के साथ जल में घिस लें। इसे आँख के बाहर लेप करने से आँखों के रोग में आपको बहुत ज़्यादा चमत्कारी फायदा होगा। जैसे कि आँखों में लालिमा है, दर्द है, सूजन है, उन सबको भी ठीक करता है। इसके साथ जैसे मुंह में छाले निकल आए हैं उन सब में भी इस भूमि आंवला के 50 ग्राम पत्तों को 200 मिलीग्राम पानी में पकाएं। फिर से फिर इसे दिन में दो से तीन बार कुल्ला करने से मुंह में जो छाले हैं उन सबको भी ठीक करता है। इसके अलावा खांसी में भी।
उन सब के लिए भी इस भूमि आंवला के पंचांग को आधा लीटर पानी में पकाएं। जब एक चौथाई बच जाए तो उसे दिन में दो बार पीने से खांसी में आपको चमत्कारी फायदा होगा। इसके अलावा पेट रोग संबंधी समस्याओं में भूमि आंवला को 50 ग्राम पंचांग को 400 मिली में पकाएं। जब एक चौथाई बच जाए तो इसे दिन में तीन से चार बार 10 मिली की ग्राम की मात्रा में लेने से पेट रोग संबंधी, पेट में अपच है, दर्द है, जितनी भी है समस्या है, उन सब में आपको फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा बुखार, बुखार में ये मेरा खुद आजमाया को हुआ प्रयोग है, इसका बहुत ज़्यादा चमत्कारी गुण है। इसके लिए आप इसके भूमि आंवला के कोमल कोमल जो इसके पत्ते हैं उसके क्या कीजिए, उसको क्या कीजिए, इसको पीस लीजिए और करीब उसमें बराबर मात्रा में काली मिर्च को भी पीस लें। ऐसे जायफल के बराबर गोलियां बना लें। इन गोलियों को दो दो गोली दिन में दो बार लेने से बुखार जो हो रहा है बार बार, जो आंतरिक बुखार है जो ठीक नहीं हो रहा है, उन सब में आपको फ़ायदा मिलेगा और बुखार पूरी तरह से शरीर से जड़ से ख़त्म हो जाएगी। इसके साथ ही मूत्र रोग संबंधी जितनी समस्याएं हैं उन सब में भी इस भूमि आंवला को एक चम्मच भूमि आंवला के पत्ते के रस में जीरा और चीनी मिलाकर दिन में पीने से पेशाब में जो जलन है, परेशानी है, पेशाब रुक रुक कर आ रहा है, जितनी समस्याएं हैं उन सब में भी आपको फ़ायदा मिलेगा। इसके साथ ही डायरिया दस्त में भी भूमि आंवला के 20 ग्राम पत्तों को 200 मिली पानी में पकाएं। जब एक चौथाई बच जाए तो इसे थोड़ा थोड़ा दिन में पीने से दस्त डायरिया में आपको फ़ायदा मिलेगा। इसके साथ ही जैसे कि क्या है कि इसके भूमि आंवला और गिलोय मुलेठी का काढ़ा बनाकर पीने से जो बुखार है इसमें भी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा अगर इसका नियमित सेवन किया जाए। इसके साथ ही इसको क्या कीजिए, जो आपको भूमि आंवला को तथा उसमें तुलसी की पत्ती का काढ़ा बनाकर पीने से भी खांसी में भी आपको फ़ायदा मिलेगा। इसके भूमि आंवला का रस निकालकर कुल्ला करने से छालों में भी आपको फ़ायदा मिलता है। इसके साथ ही भूमि आंवला तथा नीम की पत्ती तथा गिलोय तथा तुलसी की पत्ती मिलाकर काढ़ा बनाकर लेने से बुखार, खांसी, जुकाम, वायरल इन्फेक्शन में आपको चमत्कारी फ़ायदा मिलेगा। इसके साथ ही भूमि आंवला क्या कीजिए, उसको सुखाकर उसको 400 ग्राम पानी में पकाएं। जब 50 ग्राम बच जाए तो उसे छान कर पिएं। इससे पेट रोग में भी, पेट में जो अपच है, खाना पच नहीं पा रहा है, उन सारी समस्याओं में आपको बहुत ज़्यादा चमत्कारी फ़ायदा मिलेगा। ये भूमि आंवला का अगर आप नियमित सेवन करते हैं, जितनी समस्याएं पेट रोग संबंधी इसका आप चाहे तो इसको क्या कीजिए, इसका रस निकाल लीजिए। इसके पत्तों को करीब 10 से, से 12 मिली की मात्रा में अगर सुबह खाली पेट पीते हैं तो इससे जो पेट में जो अपच है, बेचैनी है, लीवर रोग संबंधी जितनी समस्याएं हैं उन सबको बहुत जल्दी ठीक करता है। इसके साथ ही जैसे कितनी भी समस्याएं हों, जैसे कि पेट में जलन है, इन्फेक्शन है, उन सब में भी इसकी चाहे तो आप इसका पाउडर बना के भी इसका जड़ का इसका ले सकते हैं।
इससे मूत्र रोग संबंधी हो कोई जलन है या लिकोरिया है, इतनी समस्या है महिला, उन सबको भी इसका अगर नियमित सेवन किया जाए आपको फायदा। इसके अलावा पुरुषों में जो आम समस्या है यौन जनित बीमारी हो, उन सब में भी इसका बहुत चमत्कारी और बहुत गुणकारी इसका औषधि प्रयोग है। इसके लिए क्या कर सकते हैं, इसकी जो भूमि आंवला की क्या है कि जो इसके जड़ होती है इसको ला के छाया में अच्छे से धुल कर सुखा लें, उसमें बराबर मात्रा में मिश्री और क्या कीजिए उसमें सफ़ेद मूसली और कौंच के बीच लेकर बराबर मात्रा पीस कर रख लीजिए। उसे रोज़ एक चम्मच दूध के साथ अगर नियमित सेवन किया जाए तो आपके अंदर जो वीकनेस है, कमजोरी है, स्तंभ सकते जो खम हो गए, थोड़ा दूर पर हारने लगते हैं, कमजोरी है, धातु रोग है, नपुंसकता, जितनी समस्याओं से आज हर कोई पुरुष परेशान है, उन सब के लिए इसका अगर नियमित सेवन किया जाए करीब एक से दो हफ्ते तो उसको बहुत ज़्यादा चमत्कारी और बहुत ही गुणकारी आपको फ़ायदा मिलेगा इस भूमि आंवला का। ये छोटा सा प्लांट ज़रूर है, लेकिन इसके बहुत सारे चमत्कारी और बहुत ही गुणकारी इसके औषधि प्रयोग हैं। चाहे तो आप इसका काढ़ा बना के पी सकते हैं, चाहे तो आप इसका रस पीजिए, या आप इसका पाउडर बना के भी ले सकते हैं। जो आपको अच्छा लगे उसका आप प्रयोग कीजिए। इस थोड़े से छोटे से प्लांट का आप ज़रूर फ़ायदा उठाइए, ये आपको हर जगह मिल जाएगा। इस पौधे को इसके बहुत सारे चमत्कारी गुण हैं जो हम इस वीडियो में बताएं। वीडियो कैसे लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं एक और ही बेहतरीन जड़ी बूटी के रूप में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।